एपिसोड की शुरुवात में हमें फालकन यानि सैम को दिखाए जाता है कैप्टेन अमेरिका की शील्ड के साथ में जहांबर वो कैप्टेन अमेरिका के एक बात को याद करता है जिसमें कैप्टेन उससे भूचते हैं कि कैसी लगी तो यहां पर फिर Sam जवाब देता है अच्छी है लेकिन पराई है इसके बाद सीन दूसरी तरिफ चले जाता है हमें यहां पता लगता है कि Sam अब US Air Force के साथ काम करने लग गया है आज उनके यहां पर एक terrorist group LAF ने उनके Captain Dasanj को पकर लिया होता है उनके ही plane में तो यहां पर फिर Sam को responsibility मिलती है Captain Dasanj को वापस लाने के लिए और उसे ground support मिलते है Lieutenant Taurus तो फिर Sam यहां पर terrorist द्वार hijack plane पर जाता है तो plane पूरी तरिकी से terrorist के कबजे में होता है तो फिर Sam यहां पर अपने रैडविंग की मरत से plane के अंदर जाता है और plane के अंदर घुषते हैं उन आतंकियों के पर हमला कर जेता है तो आतंकी लोग भी उसके पर जवाबी हमला करते है तो उस जवाबी हमले में plane का pilot मारा जाता है तो pilot के मरते ही जितने भी सारे आतंकी होते है और plane से कुच जाते हैं diving करते हुए और Captain Dasan's को भी अपने साथ ले जाते हैं तो यहां पर जो Sam होता है उन सभी का पीछा करने लग जाता है तो Sam उनका पीछा कर रहा होता है तो अब जो terrorist group लोता है LAF और अपने यहां हेलिकॉप्टर भेज जिता है तो सारे हेलिकॉप्टरों यहां पर Sam के उपर गोलबारी करने लग जाते है तो फिर Sam लास्ट में जैसे तैसे रेड विंग के साथ मिलकर उनकी सारे हेलिकॉप्टर को ओड़ा देता है उनकी सारे आतंकियों को भी मार देता है और फिर लास्ट में Captain Dasan's को भी बचा लेता है बीना लीबिया की बॉर्डर के अंदर गुसे हुए इसके बाद सीन ट्यूनिशा की तरफ चले जाता है हमें अपर Sam और Lieutenant Taurus को दिखा जाता है तो यहां पर Taurus, Sam से Captain Amirka के बारे कई सारे questions पूचता है फिर वो उसे एक terrorist group, Plagg Smashers के बारे में बताता है जिनका मानना होता है कि दुनिया Taurus के ब्लिप से पहले अच्छी थी जहां कम लोग बाग हुआ खरते थे इदर फिर सीन वापस वाचिंग्टन DC के तरफ चले जाता है हमें यहां Sam को दिखा जाता है तो यहां पर Sam का मानना होता है कि हुआ Captain America की शील्ड के लायक नहीं है वो यहां पर मानता है कि भले दुनिया में अब नईने चुनोते आवे हैं टोनी के ब्लिप के बाद में दुनिया की population बढ़ गई है और दुनिया को नए heroes भी चाहिए लेकिन यहां पर Captain America की जगा कोई नहीं ले सकता तो फिर वो यहां पर Captain America की शील्ड को एक museum को दे देता है ताकि वो शील्ड Captain America के सुट की साथ रख सके और यहां पर उनकी legacy बरकरार रहे अब जो roadie होता है अभी यहां पर Sam को insist करता है कि वो नया Captain America बन जाए जिकिन यहां पर जो Sam होता है मना कर देता है क्योंकि वो यह खुद को लायक नहीं समझता Captain America बनने की यह ज़र फिर एक स्टीन होटल की तरफ चले जाता है हम यहां पर पूराने बकी बांस को दिखाये जाता है जो कि Winter Soldier है और Hydra के Control में है तो यहां पर होटल में आता है और लोगों को मारता है और फिर लास्ट में होटल में जब वो सभी लोगों को मार देता है तो लास्ट में वो एक Innocent Chinese आदमी को भी मार देता है जो कि गवा होता है उसके सभी कतल का तबी अचानक से यहां पर बक्य की नेन कुल जाती है और हमें पता लगता है कि यहां पर बक्य सपना देख रहा था और माज प्रेजेंट डे में आ जाते है अब हमें पता लगता है कि जो बक्य है अपर नियॉयॉक में रह रह रहा है और हमें यहां पर बते लगता है कि यूएस गवर्मेंट ने उसके ठेरेपी सेशन रखावा होता है ताकि यहां पहले जिसी लाइफ वापस जी सके तो यहां पर जो बकी होता है अपनी पुरानी गल्चे को जुदार रहा होता है जो कोई भी उसकी मदद से मतलब विंटर सोलजर की मदद से किसी अच्छी पोजिशन पर चले गया और जिन भी लोगों ने विंटर सोलजर का एडवानिटेज लिया उन सभी को यहां पर पुलिस के हाथों पकड़वा देता है तो पुलिस के हाथों पकड़वाते टाइम वह तीन मतों का धियान रखता है कि पहली बात किसी को चोटने लगे हर चीज कानून के दाइरे में हो और लास्ट कि हो कभी विंटर सोलजर ना बन जाए तो इसी पर काम करते हुए उसने कल यह एक सेनेटर को पुलिस के हाथों पकड़वाया था जो कि विंटर सोलजर की मदद से सेनेट तक पहुची थी लेकिन अभी भी वह सुधी नहीं थी और अपनी पोजिशन का गलत फायदा उठा रही थी तो यहाँ पर जोसके थेरेपिस्ट होती है उसके पर चीड़ जाती है उसे वापस एक नई लाइफ शुरू करने के लिए गए वह से यहाँ पर इंसिस्ट करती है लोगों से गुलने मिलने के लिए होसे डाटी भी है क्योंकि किसी के भी मैसेजस को रिस्पॉंड नहीं कर रहा था वह यहां तक कि सैम की मेसेजस का भी जवाब नहीं दे रहा था तो फिर यहां पर फी बगी उससे कुछ टाइम बंगता है अपनी पुरी लाइफ को वापस पट्री पर लाने के लिए है अब जो बगी है वह न्यूयॉयर्क में रहना लग झे है अंकल यूरी के साथ में मतलब Magic के सब वाइर करता है मतलब वह उनके साथ डीक करता है उनके साथ लंज करता है उस दिन地 थेरपे की बात में भी फिर वे दुन आप एक चाइनिस रेस्टोर्ण में चले जाते हैं चाइनिस फूट खानी के लिए तो यहापर जो अंकल यूरी होते हैं बकी की बेटी की तो मौथ हो चुकी है और आज तक है पता नहीं चला कि उनकी बेटी की मौथ की वज़ा किया थी यहापर सैम जाता है अपनी बेहन से मिलने के लिए तो हम यहापर पता लगता है कि सैम का जो फैमिली बिजनेस होता है उसके आलत ताफ ही खराब हो जाती है ब्लिप की वज़ा से क्योंकि पास साल तक उनके फैमिली बिजनेस को देखने वाला कोई होता ही नहीं है यहापर जो Sam की बहन होती है, अपने family business को बचाने के लिए उसकी dad की boat को बेशने का सोचती है जापर जो Sam होता है, उससे dad की boat बेशने से रोगता है क्योंकि उस boat की साथ उसकी और उसकी बहन की कई सारे यादे जुड़ी भी होती है तो फिर वह last में अपनी बेहन को जैसे तरह से मना लेता है उस boat को बेशने से और एक loan लेने के लिए तयार कर लेता है इधर जो बची होता है, उस restaurant में चले जाता है उस लड़की के साथ date के लिए तो यहाँ जो लड़की होती है, उसे बची काफी अजीव लगता है क्योंकि पूराने ख्यालों वाला होता है, वह अजीव बचीव बाते भी करता है क्योंकि बाकि इस नई दुन्या से लोड़ा अंजान होता है वह पूराने ख्यालों वाला भी इस वज़े से होता है क्योंकि वह 106 साल का है यहां जो लड़की होती है यहां भी यांपे बकी को पसंद करती है तो फिर डेट की बीच में दोनों गेम कहलें लग जाते हैं दो यहां पर फिर बीुश में भीच में बनाट्की की तारीफ करने लग जाती है किस तरह हैं और अंकल यूरी की साथ टाइम करता है, वने सबैस के company दरता है क्योंकि उनके बेटे की तो मोध हो चुकी है और फिर यहां पर उनके बेटे की मौध कारे MVPाव्व मात करने लग जाती है तो यहाँ पर अंकल यूरी की बेटे को मारकर यहाँ पर बखे भी काफी दुखी होता है इदर सेम भी लोन ओफिस जाने के तरहरी करता है अपनी बेहन की साथ में ताकि वह अपने फैमिली बिसनेस को बचा सके इदर जो तौरेस होता है वह सुस्यरे रंड में होता है तो वह हम humor जाता है तो ग्रूफ वाले होते हैं उसे भी मास्क दे देते हैं और तभी महाँ पर उनकी group का एक आद्मी बैंक के उपर हमला कर देता है और बैंक से सारे पेसे चुड़ा के भाग जाता है तो इतनीमें पर वो लिए आदमी होते हें, हमाँ अब कमाएं आदक बमीशी करते हैं ताप सोंसकों जा है, चुछ फिरकूर होता है , यूरिय जाता है लोन शाल ऊफिस योग होता है क्योंकि उनका बिजनेस पीछले 5 सालों से बंद पढ़ाब होता है और उनके बिजनेस की हालत काफी खराब होती है यह पर दोनों भाइबेन उस लोन ओफिसर को समझाने की खुशिश करते हैं लेकिन वादमें उनकी एक नहीं सुनता और उन्हीं साफ मना करते था लोन देने स लोन नहीं मिलता तो यहां पर दोनों भाइबेन काफी दुखी हो जाता है उसे करती है और लेकिन सेम जैसे तैसे उसे समझाता है कि कोई ना कुछ जुगार कर लेगा तो यह भी होती है किस तर बाखी सब एवेंजर्स यहां पर एक लाइविश लैफ जिर रहिए और तुन यहां पर एक loan के लिए भी तरस रहे हो यह दर फिर Sam अपने डैट के याद में उसे boat को start करने की कोशिश करता है लेकिन वह boat start ही नहीं होती इतने में तो Taurus उसे call करता है और वह उसे पूरे कार्ण के बारे में जान कर देता है उसे यहां पर वह वीडियो भी शेयर करता है तो यहां पर जो Sam होता है उस पूरे कार्ण को थोड़ा लाइट लेता है यहां पर उसकी बेहन उस रूम में आ जाती है और उसे न्यूस चलन चला कर दिखाती है तो उसे यहां पर पता लगता है कि युएस गवर्मेंट ने Captain America की शील को एक नई आद्मी को दे दिया है और उसका नाम पर उन कैप्टेन अमेरिका रख दिया है और उसे एक नई हीरो के तरह इंटर्डीउस कर दिया है यहां पर Captain America की शील को किसी और के हाथों में देहकर से हम काफी दुखी हो जाता है उसका मानना होता है कि Captain America जैसा कोई नहीं और उनकी जगा कोई नहीं ले सकता तो जब वो उनकी शिल किसी और के हाथों में लेखता है तो आपी काफी दुखी हो जाता है और इन सब की वज़ा वो खुद को मानने लगता है और इस तरह एपिसोड वन खता हो जाता है तो यह आपको कैसा लगा बताना और हो सके तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर देना थैंक यू